अगली जो इस्तति है वो अपन यौन संचरी द्रोगों के बारे में सिंपल सी बात कर लेते हैं, यह यौन संचरी द्रोग सामाने तो या तो जीवानुजनित होते हैं, या फिर विसानुजनित होते हैं, विसानुजनित यौन संचरी द्रोग आपका एड से है, इस रोग के ब मंद के माध्यम से या blood transfusion या रोगी माता से सिश्वाँ में फैलता है और फैलने के बाद लंबे समय तक उस जिस व्यक्ति के सरीर में गया है उस व्यक्ति के सरीर की T-limpocyte जो T-limpocyte होती है उसमें से भी एक विसिस प्रकार की T-limpocyte कौन से T-limpocyte एलपर T-limpocyte के अंदर अपना गुणन और व्रदी और विकास करता है अरताथ इसका जो वाइरस है HIV, Human Immunovirus वो T-limpocyte के अंदर जाएगा और एलपर T-limpocyte का जो DNA उसके साथ अपने RNA को जोड़ करके और by the help of reverse transcriptage enzyme की साहिता से अपना DNA बनाएगा और वो DNA उसको सीगा के DNA के साथ जोड़ करके उसको सीगा के समस्त मेटाबोलिक सिस्टम को हाइजएक कर लेगा या अपने नींतरण में लेगा अपने नींतरण में लेकर के जो अप उसकी जरुद होगी वैसी प्रोटीन और वैसे RNA अनुओं का निर्माण कर नए वायरस अनुओं का निर्माण करेगा वो वायरस के अनुओं उसको सीगा के फटने से पार निकलेंगा और वापस नहीं को संख्या को करते हुए सरीर में उपस्नित helper T cell की संख्या को कम कर देते हैं और T cell है वो सरीर की immunity को create करती है immunity को बनाती है अब तरीर की रोग प्रतिरुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुद अर्थात जब तक रोग के लक्षन नहीं आते हैं तब तक भी वो पैसेंट अर्थात वो जो रोगी है वो स्वस्त वैक्तियों में आसरुक्षित जान संबंद के मादियम से इस रोग का संचरन या इस रोग को फैला ते रहता है जिस से इस रोग की संक्राम का वस्ता अधिक गातक होने से ये रोग अत्यंत खतरनाब रोग है जिसका आज तक को तारगरो पाए पोज नहीं पाए है है अर्थात बचा भी उप्चा है जिसके उत्पती प्रपोनेमा पैलेडियम नामक जिवानु से होती है पलेडियम नामक जीवानू से होती है यह गरबा अवस्ता में अपरा द्वारा सिसू तक इस्तानांत्रित होने के खमता रखता है अर्थात गरब वथी माता से इस दातसद अ hello क को वे ँष को सकता है साथ आस रुक्षित यौन संबंद से इस रोकी फ्टति होती होती है रोग की तीन अवस्ताएं होती है रोग की जो लास्ट अवस्ता है उस अवस्ता में जो पैसेंट के दाथ है उस पर स्वेत रंग के धब्बे दिखाई देते हैं बहुत important point बोल रहा हूँ स्वेत रंग के धब्बे दिखाई दे रहा है जिनको इटकिंसन के स्पोर्ट कहते है जो इस इटकिंसन के स्पोर्ट जो इस रोग का मुखे अभी लक्षन है साथ यसाथ ये सरीर में बाकी जो infection की symptom में वो तो दिखेंगे साथ यसाथ ये सरीर के lymphatic system जो होता है blood circulatory system का जो lymphatic circulatory system होता है उसमें infection कर और अशमताय उत्पन करते हैं अगला है गोनेरिया ये भी जीवानु जनित रोग है जिसके उत्पति नाइजेरिया गोनेरिया नामक जीवानु से होती है इस रोग के लक्षन भी जीवानु जनित जो रोग है उनके समानी है जैसे बुखार आना है शरीर में रोग प्रतिरुदक्षमता गट जाती है इसमें भी गटती है बिल्कुल और जो पैसेंट है उसके जन्नागों से स्वेत रंका रोग निकलने लगता है और उसमें बहुत सड़ी होई बदभू भी आती है तो यह जीवाणव जन्नागों जो रोग है इनके जो मुखे लक्षण है वो रेप्रोड़िक्टिव सिस्टम या जनन तन्तर को प्रभावित करते हैं ओर इनकी जो ऊत्पती है वो आसुर्ख्सित यहौन संबंद से होती है या फैलने का जो कारण है वो असरुक्षित यौन संबंद है इसलिए इनको यौन संचरी द्रोग या सेक्स्वाली ट्रांस्मीटेड डीजी कहते हैं